Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। केंद्रीय विद्यालय शिक्षक भर्ती new notice PGT TGT PRT. यहाँ पर आगे बढ़ेंगे डिटेल्स के लिए। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय से permanent recruitment all India level से जो recruitment नोटिस जारी हो गई है, उससे रिलेटेड बहुत सारे अपडेट ऑफिशियल वेबसाइट पर आते रहेंगे। वो सभी अपडेट आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर टाइमली मिला करेंगे। और साथ ही साथ केंद्रीय विद्यालय संगठन से जो भी कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसीज अलग अलग स्कूल से आती हैं वो भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलेंगी। कॉन्ट्रैक्चुअल जो वैकेंसीज है उनकी भी बहुत इंपॉर्टेंस है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो? Because अगर आपको परमानेंट recruitment चाहिए तो आपको इंटरव्यू के थ्रू गुजरना पड़ेगा। तो कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसीज जो आ रही है उनमें जो इंटरव्यूज हो रहे हैं वो लगभग वही पैनल आपको परमानेंट recruitment में भी वही पैनल इंटरव्यू लेने वाले होते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसीज में जो इंटरव्यूज होते हैं वो ज़रूर अटेंड करें अगर आपके आसपास के स्कूल में कॉन्ट्रैक्चुअल या पार्ट टाइम वैकेंसीज teachers की आती हैं। यही जो एक्सपीरियंस है इंटरव्यू का, ये आपको फ़ायदा मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा जब आप परमानेंट recruitment में रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं और इंटरव्यू फेस करने जाते हैं। तो ये कॉन्ट्रैक्ट वाली वैकेंसीज को भी ज़रूर सीरियसली लिया करें, इनकी भी अपडेट मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको मिला करेगी। अब बात कर लेते हैं इस वीडियो की वैकेंसी की। ये वैकेंसीज जो है इसमें स्पेशल एजुकेटर्स है। स्पेशल एजुकेटर्स हर लेवल पर केंद्रीय विद्यालय में अभी कॉन्ट्रैक्ट पर हायर हो रहे हैं और परमानेंट वैकेंसीज भी आएंगी इसकी। PRT है, TGT साइंस है, TGT सोशल स्टडीज है, PGT biology, PGT chemistry purely on contractual basis. और इसमें वॉक इन इंटरव्यू थर्ड दिसंबर को ही है, आज सेकेंड दिसंबर है, इससे कल ही है, तो आप रेडी हो जाएं। पहले जॉब लोकेशन देख लें, स्कूल का लोकेशन देख लें। ये है विरुधुनगर तमिलनाडु में, केंद्रीय विद्यालय विरुधुनगर तमिलनाडु। तो तमिलनाडु से है, विरुधुनगर से है। Walk in interview for special educators, तो स्पेशल एजुकेटर्स के लिए भी है और साथ ही साथ जो है PRT, TGT science, TGT social studies, PGT bio, PGT chemistry, इन सब के लिए भी है। वॉक इन इंटरव्यू है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट और रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और खुद के साइन किए हुए फोटो कॉपीज, टेन ऑनवर्ड जो भी पा, पासिंग सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट होते हैं उनकी फोटो कॉपीज पे खुद साइन करेंगे तो सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज बुलाते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ मैं बोलूँ कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट जब ये एटलीस्ट कॉन्ट्रैक्ट वाली जॉब के लिए आप जाते हैं तो ओरिजिनल सर्टिफिकेट कैरी करने के बदले आप print out, colour print out carry करें। जो परमानेंट recruitment आती है सिर्फ वहीं पे ओरिजिनल लेके जाएं, कॉन्ट्रैक्ट वाली में ओरिजिनल लेके नहीं जाए, मिसप्लेस हो सकती है। चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते एक बार। तो केंद्रीय विद्यालय विरुधुनगर चेन्नई की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। थर्ड दिसंबर को वॉक इन इंटरव्यू, इसके लिए यहाँ पर एडवर्टीजमेंट की डिटेल और यहाँ पर क्वालिफिकेशन एंड रेम्यूनरेशन भी दे दी गई है, तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो जिन सब्जेक्ट के लिए है एडवर्टीजमेंट उनकी सैलरी भी है, उसके अलावा भी बहुत सारी सैलरीज लिखी हुई, तो आप अपना सब्जेक्ट और ये चेक कर लेंगे क्या है। स्पेशल एजुकेटर वगैरह के लिए सैलरी इसमें नहीं लिखी हुई है लग रहा है। इसके साथ में एप्लीकेशन फॉर्मेट भी ऑफिशियल वेबसाइट पर दी हुई है। तो ये walk in interview detail and application form, तो ये तीन जो है सीरियल नंबर वन से लेके थ्री तक आप चेक कर लें सारी डिटेल्स के लिए। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको मेरे इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक करें, आपको लिंक मिलेगी। उस लिंक से आप अनाउंसमेंट सेक्शन में जाके चेक कर सकते हैं डिटेल्स।